Module 214, Diagnostic Criteria for Bulimia Nervosa. So now we will talk about the diagnostic criteria और हम ये देखेंगे कि अकॉर्डिंग टू DSM-5 कौन सी ऐसी सिम्टम्स जो हैं वो क्लाइंट के अंदर होनी चाहिए जिसकी बेसिस के ऊपर हम किसी को कहेंगे कि इसे बुलिमिया नर्वोसा है। So here we will go. Number A जो है इसका, उसके मुताबिक अगर हम देखें तो what they are saying कि जो बिंज ईटिंग की जो एपिसोड्स हैं वो कैसी होनी चाहिए, रिकरेंट होनी चाहिए, ठीक है। अब रिकरेंट का क्या मतलब है कि जो डिस्क्रीट पीरियड ऑफ टाइम है अब वो टू आवर्स के अंदर है, ठीक है, और टू आवर्स के अंदर अंदर वो इतना फूड का अमाउंट लेगा जो कि लार्जर है, जो कि एक आम शख्स जो है वो खा सके, ठीक। इन अदर वर्ड्स आप इसको यूँ समझ सकते हैं कि जो फूड इनटेक है विद इन टू आवर्स वो इतनी ज़्यादा क्वांटिटी में हो जो कि नॉर्मल एक फूड एक शख्स के फूड इनटेक से ज़्यादा होगा। Then जो उसका लैक ऑफ कंट्रोल है ओवर ईटिंग वो ऑब्जर्वेबल हो, ठीक है, यानी वो अगर ख़ुद को स्टॉप करना भी चाहे तो वो फूड को लेने से ख़ुद को स्टॉप नहीं कर सकेगा, ठीक है। तो एक ये है कि ये अनकंट्रोलेबल है, दूसरा ये है कि इतना लार्ज पोर्शन जो है वो फूड इनटेक का कर रहा है जितना कि एक नॉर्मल शख्स नहीं कर सकता। अब इसमें यूजुअली होता क्या है कि जैसे अगर कोई शख्स जो है वो स्नैक्स खाना शुरू हुआ है तो वो चॉकलेट भी खा रहा है, वो चिप्स भी खा रहा है, वो कैंडीज़ भी खा रहा है, वो एनर्जी बार्स भी ले रहा है, तो ये एक ही टाइम के अंदर उसकी जो कंजम्पशन ऑफ फूड है वो बहुत ज़्यादा होगी। इसी तरह अगर वो बर्गर खा रहा है तो साथ वो दूसरा प्रॉपर मील जो है वो राइस का पोर्शन भी ले रहा है, इसके साथ वो ड्रिंक भी ले रहा है, उसके साथ वो फ्रूट्स भी ले रहा है, उसके साथ वो आइसक्रीम भी ले रहा है, and that has been taken all in a one time. तो जिस वक्त इस किस्म की बिहेवियर आप ऑब्ज़र्व करें और उसके साथ साथ वो शख्स अपने आप को कंट्रोल भी ना कर सके, यानी that person feel tempted to get that food and eat it and can not able to stop him और हर सेल्फ, तो उस वक्त जो है हम ये कहेंगे कि क्राइटेरिया ए जो है वो बुलिमिया नर्वोसा का वो फुलफिल हो रहा है। Then B criteria क्या है कि अब चूंकि उस शख्स ने इतना ज़्यादा खा लिया, अब उसको ये फियर डेवलप हो गया है कि I can gain weight. अब ये इस फियर को सबसाइड करने के लिए उसका ऐसा बिहेवियर सामने आ जाएगा जो कि इस बिहेवियर को एनकाउंटर करेगा, ठीक है, जिसे हम कहते हैं कंपनसेटरी बिहेवियर, ठीक। First you take a food and then you try to reduce its effect. तो जब आप उसके इफ़ेक्ट्स को रिड्यूस करने की कोशिश करोगे तो उसमें क्लाइंट क्या करेगा, बेसिकली वो वॉमिटिंग करेगा, लग्जेटिव्स यूज़ करेगा, इसके साथ साथ ऐसी मेडिकेशन भी यूज़ करेगा जिससे उसको लगे कि उसका जो स्टमक है वो एम्प्टी है। Then फास्टिंग कर सकता है, यानी 24 घंटे अगले कुछ ना खाए या 48 आवर्स कुछ ना खाए या 72 आवर्स कुछ ना खाए, तो इट डिपेंड्स कि वो उसका जो फास्टिंग का स्पैन है वो कितना है, लेकिन ये बहुत एक्सेसिव होगा। इसी तरह एक्सेसिव एक्सरसाइजेस करेगा, यानी अगर वो रनिंग करना शुरू किया है उसने तो four four hours five five hours वो रनिंग करता रहेगा। अगर जिम गया है तो छः छः सात सात घंटे के बाद वो वापस आएगा। इसी तरह अगर एरोबिक्स कर रहा है तो that person will take a lot of time. तो द थिंग इज़ कि जो ऐसे एडोलसेंट्स होते हैं जिनके अंदर ये प्रॉब्लम जो है वो ऑब्जर्वेबल होता है, उनके साथ आपको इस तरह के कंपनसेटरी बिहेवियर जो है वो देखने में मिलेंगे। जो सी क्राइटेरिया है उसके अकॉर्डिंगली जो बिंज ईटिंग है और ये जो कंपनसेटरी बिहेवियर्स हैं ये once a week for three months, ठीक है। तो टाइम ड्यूरेशन कितना है, तीन महीनों में कम अज़ कम एक हफ़्ता जो है वो इस तरह का इनअप्रोप्रिएट बिहेवियर अगर एक्सप्रेस करेगा तो हम उसे कह सकते हैं कि उसे बुलिमा नर्वोसा है, ठीक है। इसी तरह जो उसकी सेल्फ एवेल्युएशन है वो बॉडी शेप और वेट से ही डिफाइन होगी, यानी वो अपने आप को अगर एक्सप्लेन करेगा तो वो सिर्फ़ और सिर्फ बॉडी शेप और वेट के रेफरेंस में ही खुद को एवेल्युएट करेगा। इसके अलावा उसकी पर्सनालिटी के जितने भी दूसरे करैक्टरिस्टिक्स हैं वो उनको वेट नहीं करेगा, ठीक है, या उसको कोई वैल्यू नहीं देगा। इसी तरह जो ये बुलिमा नर्वोसा की डिस्टर्बेंस है, यानी जो बिंज ईटिंग है, वो एनोरेक्सिया नर्वोसा की वजह से या उसके साथ जो है वो डेवलप ना हो रही हो, ठीक। तो बेसिकली अगर the client has a symptom of one week in a three month period, और वो सिम्टम्स क्या हैं, number one taking too much food uncontrollably, ठीक है, और उसके बाद साथ में उसने क्या करना है, कंपनसेटरी बिहेवियर शो करना है to counter the effect of the taking food. तो अगर ये चीज़ उसके अंदर आ रही है और उसके अंदर एनोरेक्सिया नर्वोसा की सिम्टम्स नहीं है तो आप ये कह सकते हो कि उस शख्स को जो है वो बुलिमा नर्वोसा की प्रॉब्लम है। Thank you.